Uttar Pradesh में पहले भेड़ियों ने आतंक मचाया। भेड़ियों के हमले में Uttar Pradesh के Bahraich में कई सारे लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी, जिनमें ज्यादातर बच्चे शामिल थे। लेकिन अब Social Media पर लकड़बग्घों का एक Video Viral हो रहा है। बताया जा रहा है कि वायरल हो रहा लकड़बग्घों का यह Video Kanpur देहात के मलासा ब्लॉक का है। लकड़बग्घों के इस तरह से देखे जाने के बाद किसानों में भय का माहौल है। किसान खेतों में अब समूह में जा रहे हैं। वहीं कुछ दिन पहले Kanpur में भेड़ियों के देखे जाने की भी बात कही जा रही थी। लकड़बग्घों के वायरल वीडियो पर बात करते हुए मलासा ब्लॉक क्षेत्र के district forest officer A K Dubey का कहना है कि यह स्पष्ट करना है कि इस वीडियो में जो दिख रहा है वह भेड़िया नहीं बल्कि लकड़बग्घा है और भेड़िए पूरे Kanpur देहात जिले में नहीं पाए जाते हैं। यहाँ लकड़बग्घा और सियार पाए जाते हैं और यह आम बात है। वे जंगलों में रहते हैं और इससे किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई जरूरत होगी या कोई दिक्कत होगी तो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। बताया यह भी जा रहा है कि Kanpur में देखे गए इन दोनों लकड़बग्घों में से एक की मौत ट्रेन से टकराने से हो गई, वहीं दूसरा लकड़बग्घा जान बचा के भाग गया। लकड़बग्घों के बारे में बताया जाता है कि ये शिकार हमेशा झुंड में ही करते हैं। झुंड में होने की वजह से ये शेर, चिता, तेंदुआ, बाघ जैसे खतरनाक जानवरों से भी उनका शिकार छीन लेते हैं। झुंड में होने की वजह से ये लोग इनका कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं। इस खबर पर आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं।